जहिन आद में बात करने वाला हूं University of Delhi IGI College जो कि जिसमें BPA और MP8 कोर्स चलते हैं उसकी अंसर की कब आईगी उसकी अंसर की within 15 days के अंदर आने वाली है अब बात आती है maximum student पूछते है सर उस university फिजिकल फ्रेट टेस्ट होगा या नहीं होगा तो मैं आपको बता दूं BSC physical education के में बात करूं 50-70 students के हम बात करें वो ऐसे students हैं जिनको physical test के दोरान जिसको हम बात करें डॉकुमेंट जो verification जो होती है जो certificate जो होते हैं उनके पास पूरे नहीं होने के वैसे उनको जो है reject कर दिया गया है उनके form को तो आप समझ सकते हैं कि सब्सक्राइब प्रॉलम आपके सामने आने वाली है वह है आपके documents वह हैं आपके sports certificate यह आप collect कर लो और आपकी within 15 days में आपकी answer की आने वाली है और आपका physical print test भी होगा यह आप अपने चीजों को prepare कर लेंगे ध्यान से कि physical print test होगा या नहीं होगा कौन सा होगा एक हम बात करें physical test की तो एक Canadian test होता है जो कि University of Delhi में होता है बीपेट एमपेट जो course करते हैं हमापर वो लोग उसको face करते हैं बाकि जितनी भी इंडिया में आप सब लोग को पता ही है उसके अंदर जो Canadian test चलता है वो थोड़ा सा difficult होता है डिफिकल नहीं है आपके पास strength है और आपके पास speed है तो आप उसको बीट कर सकते हो तो उस पर भी मैं जल्दी वीडियो बनाऊंगो और एक वीडियो पढ़ी हुई है आप देख सकते हैं Canadian test क इसा होता कौन-कौन से उसके अंदर events होते हैं तो आप अब इसे त्यारी में लग जाए और बहुत ही आसान है डेली उनिवस्टी में admission लेना क्योंकि रेटन क्वालिफा हो जाता है तो आपके जो certificate का बहुत जादा अबर आपका जो documents जो पूरे complete है तो उसको पहले लेने ल करेंगे आपकी अंसर की जल्दी आने वाली है और फिजिकर टेस्ट की तैयारी में लग जाए और documents को आप collect करने हैं मिलते हैं next information के साथ thank you, जैहिंद कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच कहोना चुनिए Target Academy को और करें अपनी BP ADN MP AD का सपना साकार Download the ad now